Hello friend, आप सभी लोग का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप लोग के पास भी ये रियलमी का tech life buds T hundred earbuds है, ये वाले earbuds, तो इसमें एक फंक्शन आता है जिसको हम Touch Control panel बोलते हैं। यहाँ पे Touch Control panels दिए होते हैं और इस पर आप जब इस्तेमाल करोगे इसको किसी भी तरीके से टच करके, तो वो अलग अलग फंक्शनलिटी शो करता है। तो क्या है वो सारी फंक्शनलिटी, उसी के बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है मानवित। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। मेरा नाम है, खैर नाम में क्या रखा है, शुरू कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आपको टच टच पैनल मिल जाता है, टच सेंसर मिल जाते हैं यहाँ पे दोनों पे ही। तो अगर आप दोनों का इस्तेमाल करते हो तो किस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर पाते हो, इसकी क्या फंक्शनलिटी है, सारी चीज़ जानेंगे। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ, एक मैं रख देता हूँ और एक से बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पे जैसे एक मैंने ले लिया है, इस पर अगर आप किसी भी इसमें या इसमें किसी भी एक पैनल पे, टच वाले पैनल पे अगर आप इस पर दो बार लगातार टच करते हो तो ये क्या होगा कि जो भी आपका गाना मल्टीमीडिया चल रहा होगा, गाना होगा, वीडियो होगा, यूट्यूब, जो भी चीज़ें आप उसमें प्ले कर रहे हो वो चीज़ें तुरंत पॉज हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, ये जो डबल टैप आप अगर इस पर करते हो तो प्ले एंड पॉज की फंक्शनलिटी को ये शो करता है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं हम, अगर आप इस पर तीन बार लगातार टैप करते हो तो क्या होगा फ्रेंड, अगर आप लेफ्ट या राइट किसी पे भी तीन बार लगातार टैप करते हो तो आपका जो गाना है वो नेक्स्ट सॉन्ग में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप वीडियो देख रहे हो यूट्यूब पे तो वो नेक्स्ट वीडियो में चला जाएगा। अगर आप सॉन्ग सुन रहे हो तो नेक्स्ट सॉन्ग पे चला जाएगा। अगर आप अपने गैलरी में वीडियोस देख रहे हो तो नेक्स्ट वीडियो पे वो मूव हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड बात करते हैं कि अगर आप अगर आप अपने इस वाले लेफ्ट वाले सॉरी राइट वाले ईयरबड्स पे अगर इसके सेंसर पे आप तीन सेकंड के लिए ऐसे प्रेस करके रखते हो, तीन सेकंड के लिए, तो तीन सेकंड के बाद लगातार आपका जो वॉल्यूम है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। यानी जो भी आपके फ़ोन की वॉल्यूम है वो तेज़ होने लगेगी, आपको गाना तेज़ सुनाई देने लगेगा। उसी तरीके से अगर आप लेफ़्ट वाले पे लगातार तीन सेकंड के लिए प्रेस करके और उसके बाद दबाए रखते हो, छोड़ते नहीं हो, तीन सेकंड के बाद भी आप उस पर कैरी ऑन रहते हो, दबाए रखते हो, तो उसके बाद से लगातार आपका वॉल्यूम डाउन होने लगेगा। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इससे आप क्या कर सकते हो, डबल टैप से प्ले पॉज कर सकते हो, तीन बार टैप से नेक्स्ट सॉन्ग प्ले कर सकते हो, और लॉन्ग थ्री टाइम थ्री सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करने के बाद अगर आप होल्ड करते हो तो ये वॉल्यूम अप करता है राइट वाला ईयरबड और लेफ्ट वाला वॉल्यूम डाउन करता है, ठीक है। अब फ्रेंड बात करते हैं कि अगर आप दोनों पे एक साथ टैप करते हो, अगर आप डबल टैप करते हो इस पे लेफ्ट या राइट किसी पे भी, किसी भी ईयरबड पे अगर आप डबल टैप करते हो तो अगर आपकी कॉल आ रही है तो कॉल उठ जाएगी, यानी आपका फ़ोन रिसीव हो जाएगा। अगर आपकी कॉल चल रही है तो कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी, यानी हैंगअप हो जाएगा, ठीक है। और वही फ्रेंड अगर आप किसी भी, अगर उस पर अगर आप दो सेकंड के लिए, अगर मान लीजिए कि कॉल आ रही है और आपको डिस्कनेक्ट करना है उस कॉल को, मतलब उठाना नहीं है, काट देना है, तो उसके लिए आपको इस पर दो सेकंड के लिए प्रेस करके होल्ड करना पड़ेगा। दो सेकंड होल्ड करते ही आपकी जो कॉल है वो ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगी, आपको मोबाइल निकाल के डिस्कनेक्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।
और अब बात करते हैं इसकी एक बहुत ही ज़बरदस्त फंक्शनलिटी, जो कि इस दोनों, अगर दोनों सेंसर को आप लगातार पाँच सेकंड के लिए प्रेस करके रखते हो तो फ्रेंड आपका जो ये ईयरबड है वो चला जाएगा पेयरिंग मोड में, यानी कि आप किसी भी डिवाइस, नए डिवाइस के साथ आप इसे पेयर कर सकते हो। और अगर आप वही दोनों सेंसर जो है उसको आप 10 सेकंड के लिए प्रेस करके रखते हो तो आपका जो ये ईयरबड है वो रीसेट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, रीसेट हो जाएगा और वो बिल्कुल नए की तरह काम करने लगेगा। तो आई थिंक यही इसकी फंक्शनलिटी थी, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा हो वीडियो यार तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। अगर ये वाला ईयरबड आप खरीदना चाहते हो तो नीचे मैंने कमेंट में, फर्स्ट कमेंट में पिन कर दिया है इसकी जो लिंक है अमेजन की, और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है ताकि आप लोग वहाँ से परचेज करो तो मुझे भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाएगा। तो बस आज की वीडियो में यही था, मिलते हैं अगली किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।